England ने नेदरलैंड को धोया, Champions Trophy की उम्मीदों को जगाया। जी हाँ, England और नीदरलैंड का मुकाबला समाप्त हो गया और England ने यहां पर इस वर्ल्ड कप में जोरदार वापसी करते हुए 160 रनों से नीदरलैंड को मात दे दिया। और ये जो जीत थी वो England के लिए बहुत जरूरी जीत थी, क्योंकि अब जो दांव पे था वो Champions Trophy दांव पे था, Champions Trophy में क्वालिफिकेशन दांव पे था और ये मुकाबला England के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण था, क्योंकि England पहले ही वर्ल्ड कप से बाहर हो चुकी है, तो वर्ल्ड कप के दृष्टिकोण से यह मुकाबला उनके लिए उतना महत्वपूर्ण नहीं था, बल्कि यह मुकाबला Champions Trophy के दृष्टिकोण से England टीम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण मुकाबला था। और यहां पर उनके सबसे बड़े मैच विनर खिलाड़ी बेन स्टोक्स की शतकी पारी आई, जिसके बदौलत England ने इस वर्ल्ड कप में जोरदार वापसी की है और अपनी Champions Trophy की उम्मीदों को भी बरकरार रखा हुआ है। तो अपने इस Points Table के वीडियो में हम समझने वाले हैं कि कैसे England का जो Champions Trophy का उम्मीद है वो बरकरार है और किस प्रकार से और कौन-कौन सी टीमें Champions Trophy 2025 के लिए इसी Points Table के जरिए क्वालिफाई करने वाली हैं। लेकिन इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी से यही आग्रह है, यही अनुरोध है कि अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को जरूर लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और नोटिफिकेशन का बेल आइकन प्रेस करना मत भूलिएगा। तो ये तो Points Table है जहां पर टॉप फाइव टीमें आपको पहले से स्क्रीन पर दिख रही होंगी और इसमें कोई भी बदलाव नहीं आया है, यानी जो टॉप फाइव पे कल थी वो आज भी है, तो वहां पर कोई भी चेंज नहीं आया Points Table में। लेकिन जो बॉटम फाइव है जहां पर Champions Trophy की लड़ाई हो रही है, किसके किसके बीच में, नीदरलैंड के बीच में, श्रीलंका के बीच में, बांग्लादेश के बीच में, England के बीच में, और वो समझेंगे कि Champions Trophy की लड़ाई क्यों हो रही है। लेकिन पहले टॉप फाइव टीमों का आप रैंकिंग देख लीजिए। पहले पे इंडिया, दूसरे पे साउथ अफ्रीका, तीसरे पे ऑस्ट्रेलिया, ये तीन टीमें क्वालिफाई हो चुकी हैं वर्ल्ड कप के लिए। वहीं अगर हम बात करें चौथी टीम की तो न्यूजीलैंड, पाकिस्तान, इनके बीच घमासान जारी है सेमीफाइनल स्पॉट के लिए। अब बात कर लेते हैं बॉटम की पांच टीम टीमों का, जिसमें से यहां तक जो छठवें नंबर पे अफगानिस्तान है ये क्वालिफाई कर चुके हैं और जो Champions Trophy है 2025 का वो पाकिस्तान में खेला जाना, खेला जाने वाला है और उनके जो आठ टीम उस Champions Trophy में खेली जाने वाली हैं वो इसी Points Table से तय होगी। ये आईसीसी ने ऐलान कर दिया है, यानी जो टॉप एट टीम इस Points Table में होगी वो Champions Trophy 2025 खेलती हुई दिखेगी, जिसमें पाकिस्तान अवश्य खेलेगी क्योंकि वो होस्ट हैं 2025 की। तो टॉप सेवन टीम एक्सेप्ट कौन, पाकिस्तान को इसमें से अगर Points Table से आप एक्सक्लूड कर देंगे तो पाकिस्तान के अलावा जो सात टॉप की टीमें हैं वो Champions Trophy खेलती हुई दिखेंगी। तो जो पाकिस्तान का सूरत हाल है उसको देखते हुए इस Points Table की आठ टीमें यहां पर खेलती हुई Champions Trophy 2025 में दिखेंगी। तो इस मुकाबले से पहले England का पोजीशन दसवें स्थान पे था और Champions Trophy के लिए वो डिस्क्वालीफाइड होने वाले थे अगर ये मुकाबला नहीं जीत पाते तो। ये मुकाबला Champions Trophy के दृष्टिकोण से इंग्लैंड के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण था और उनके सबसे बड़े मैच विनर खिलाड़ी ने इस मुकाबले में पूरी ज़िम्मेदारी के साथ बल्लेबाजी की, शतक ठोका और उनका नाम बेन स्टोक्स है। जब भी मैटर बड़े होते हैं इंग्लैंड के लिए तो अब बेन स्टोक्स खड़े होते हैं और बेन स्टोक्स ने आज दिखाया कि वो इतने बड़े मैच विनर खिलाड़ी क्यों हैं। और अब इंग्लैंड इस जीत के साथ सातवें पायदान पर आ गई है और इनके जो क्वालिफिकेशन चांसेज हैं Champions Trophy के लिए वो बढ़ चुके हैं। हालाँकि इनको अगला मुकाबला पाकिस्तान से खेलना है, वो काफ़ी टफ मुकाबला है, लेकिन इंग्लैंड में अब वो जोश दिख रहा है, वो जुनून दिख रहा है, वो जज्बा उनके खिलाड़ियों में दिख रहा है और जीत की भूख दिख रही है, क्योंकि अब Champions Trophy के लिए क्वालिफिकेशन होना है। अब इनके लिए वर्ल्ड कप में सेमीफाइनल में जगह बनाना उतना मायने नहीं रखता क्योंकि अब डिस्क्वालीफाइड हो गए इस वर्ल्ड कप से, लेकिन चैंपियन ट्रॉफी के लिए क्वालिफिकेशन जो है वो दाव पे है, जिस कारण आज पूरा जी जान लगाकर इंग्लिश टीम ने यहाँ पे प्रदर्शन दिया है। अब आठ मुकाबलों में चार पॉइंट उनके हो चुके हैं और नेट रन रेट में 160 रनों से जीता है, तो अच्छा खासा इजाफा भी किया हुआ है, माइनस पॉइंट एट एट फाइव। वहीं बांग्लादेश आठवें पायदान पर ज़रूर है और उनका आठ मुकाबलों में चार पॉइंट उनके भी हैं, श्रीलंका के भी आठ मुकाबलों में चार पॉइंट, नीदरलैंड के भी आठ मुकाबलों में चार पॉइंट और यहाँ पे जो नेट रन रेट है वो minus one point six three five. अब मुकाबले देख लेते हैं किसके पहुँचने के यहाँ से चांसेज ज़्यादा हैं, कहाँ पर क्वालिफिकेशन के लिए Champions Trophy का। तो पाकिस्तान वर्सेज इंग्लैंड, तो इंग्लैंड में तो दमखम है, वो मादा है कि पाकिस्तान को हरा सकते हैं, तो सबसे ज़्यादा चांसेस इंग्लैंड के हैं। वहीं बात करें नीदरलैंड की, तो इनका भारतीय टीम से सामना होने वाला, और जिस लय में भारतीय टीम दिख रही है उस लय में आप समझ सकते हैं कि नीदरलैंड कभी भी जीतने वाली नहीं है। तो इनको अगर हम बात करें Champions Trophy से बाहर मान ले तो कोई दो राय नहीं है। तो एक टीम तो हमें मिल गई, अब दूसरे टीम का खोज करना है तो श्रीलंका, बांग्लादेश और इंग्लैंड, जिसमें से इंग्लैंड का सामना पाकिस्तान से, तो इंग्लैंड में वो दमखम है। वहीं अगर बात करें बांग्लादेश और श्रीलंका, तो श्रीलंका का न्यूजीलैंड से और बांग्लादेश का ऑस्ट्रेलिया से, तो दोनों को बहुत ही टफ अपोनेंट मिलने वाले हैं। यानी ये दोनों टीमें यह ज़रूर यहाँ से इंश्योर करेंगी कि अगर हारे तो बड़े अंतर से ना हारे, क्योंकि नीदरलैंड का भारतीय टीम से है तो ये चार पॉइंटों तक ही रहने वाले हैं। श्रीलंका का न्यूजीलैंड से है, ये भी लगभग हार ही जाएँगे, चार पॉइंटों पे ये भी रुकेंगे, बांग्लादेश भी चार पॉइंटों पे रुकेगी। तो बांग्लादेश और श्रीलंका यही अपना समीकरण बना रही होगी कि अगर जो हारने के चांसेज हैं ऑस्ट्रेलिया से बांग्लादेश के, श्रीलंका का न्यूजीलैंड से तो न्यूजीलैंड से, तो हारे तो कम अंतर से हारे, वही टॉप एट में फिनिश करेगी। अब लगभग इंग्लैंड टीम Champions Trophy के लिए क्वालिफाई कर चुकी है, क्योंकि ये जो तीन तीन टीमों के मुकाबले हैं वो बहुत टफ मुकाबले हैं। इसमें से कोई अप्रत्याशित तरीके से जीत हासिल कर ले तभी अब इंग्लैंड यहाँ से बाहर होती हुई दिखेगी और इंग्लैंड पाकिस्तान से हार जाए उस सिनारियो में इंग्लैंड बाहर होती हुई दिखेगी। अदरवाइज़ अब इंग्लैंड Champions Trophy 2025 के लिए क्वालिफाई कर चुकी है। तो आज के अपने इस Points Table के वीडियो में बस इतना ही। आप सभी अपना ध्यान दें, सुरक्षित रहें, स्वस्थ रहें, मस्त रहें। जय हिंद, जय भारत।
अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर करें और cricket से जुड़ी अन्य जानकारियों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।